दोस्तों आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, और यूट्यूब बेल आइकॉन दबा कर पाए, दुनिया की सारी रोचक खबरे फटाफट, थैंक यू, सल्मान खान और लूलिया वंतूर के रिलेशन्शिप की चर्चा तो चलती रहती है, कई बार दोने की शादी की खबरें भी आए और कई बार उन्हें साथ में भी स्पोट किया गया, हालांकि दोनों में से किसी में ना कभी रिलेशन्शिप की बात स्विकार की और ना ही कभी इसस, इंकार किया, सल्मान और यूलिया एक साथ वैसे तो मीडिया में कम ही नजर आते हैं, लेकिन जब भी ए बटोर लेता है यूलिया को कुछ दिन पहले सल्मान खान के साथ साकिप सलीम की बर्टे पार्टी में दबंग खान के साथ देखा गया था, जिसमें दोनों एक साथ दिखाई दिये थे, हालांकि यह ऐसा पहला मौका नहीं था जब यूलिया सल्मान के साथ दिखाई दी हो, गूलिया वंतूर और सल्मान खान के रिलेशन्शिप को लेकर आज अटकलों का बजार गर्म दिखाई दे रहा है इस पोस्ट में लूलिया ने बिना किसी का नाम लिए ब्रेक अप की तरफ इशारा किया है लूलिया ने सोशल मीडिया पर लिखा पिछले दिनों जो मैंने सबसे बड़ी गलती की है वो शायद प्यार का मतलब सही इंसान की तलाश असलियत में प्यार का मतलब है खुद सही इंसान बनना जिंदगी बिताने के लिए सही शक्स को मत तलाशिये बलकि खुद सही बनिये हाला कि इस पोस्ट को यूलिया ने अपने इंस्टाग्राम और ट्वीटर से डिलीट कर दिया है इस से पहले यूलिसा ने वैलेंटाइन डे पर सल्मान खान से शादी के सवाल पर बड़ा बयान दिया था यूलिया ने कहा था मुझे नहीं लगता की शादी जरूरी है जब दो लोग प्यार में होते हैं तो शादी जरूरी नहीं मैं अपनी स्वतंत पहचान बनाना चाहती हूँ न कि यह कि मैं सल्मान खान की गल्फ्रेंट के रूप में पहचानी जाऊँ मैं रूमान या मैं अपने दम पर अपनी पहचान बना चुकी हूँ अब मैं यहां भी अपनी खुब की पहचान के साथ रहना चाहती हूँ झाल झाल